मुश्कार दोस्तों फिर्स स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Motorola G10 Power और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में यहाँ पे call waiting की problem को कैसे fix कर सकते हैं अगर आपकी phone पे यहाँ पे call waiting नई show करता है जब आप कहीं पे busy होते हैं बात कर रहे होते हैं तो उस पीच में जो कोई call आता है तो वो आपको नई show हो रहा है डिस्पले पे तो इस problem को fix कैसे करते हैं चले इस video में हम देख लेते हैं तो इसको fix करने के लिए आपको यहाँ पे dial pad पे जब आप click करते हैं तो यहाँ पे आपको corner पे three dot का option देखने को मिलता है आप इस पे click कर लेंगे इसके बाद setting पे चले जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको calling account का option देखने को मिल जाता है आप इस पे click कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको internet पे ये sorry जो दो sim लगे हुए हैं तो वो sim आप select कर लेंगे कि किस पे call waiting नहीं आ रही है तो मैं इस पे click कर लूँगे और इसके बाद additional setting option देखने को मिलता है इस पे आप click कर लेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी call waiting यहाँ पे active हो चुकी है अगर यह आपकी off होती इस step से तो यहाँ पे आपको इसको on करना होता ठीक है इस step से जब यह आप on करेंगे तो यहाँ पे इस step से आपको इसे on करना है call waiting को तो यहाँ पे आपका successfully call waiting आपका enable हो चुका है अब आपको notify होगा जब भी आपकी incoming call आएगी तो तो इस step से आप यहाँ पे call waiting अक्टिवेट कर सकते हैं आपको आपको जरूर कसंदाया होगा इसी टैप के और इंटरसिंग वीडियों से एक निकली चैनल पर विजिट करते रहेगा तो जली मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमशकार